नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के ब्लाउज की कटिंग अब देखिए जैसे आप लोगों के समझ में नहीं आता है कि 32 चेस्ट की कितने आरूमर रखने हैं, कितने सोल्डर लेने हैं तो मैं आज बो सब बताऊंगी जो आपको दिक्कत दे रहा है कि कैसे हम सोल्डर लें और कैसे आरूमर लें अगर आपके चेस्ट 40 है या 35 है या 36 है तो अठाई चेस्ट बाले भी बहुत कमेंट कर रहे हैं कि अठाई चेस्ट का ब्लाउज कैसे निकाले तो आज मैं बहुत सब बताऊंगे आपको कैसे कैसे chest का blouse निकानना है और कितने कितने इंचिके आपको solder लेने हैं आरूमर लेने हैं तो देखिए इस वीडियो को आप पूरा देखें जब यह आपके समझ में आएगा और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें तो देखिए सबसे पहले मैं आपको heavy chest है तो इसका बताती हूँ heavy chest है तो देखिए आपको पहले blouse को अच्छे से रखना है अब यहाँ पे हम solder का नाप लेंगे यह देखिए solder है वो 11 है अब लेंगे पीछे की लंबाई कि हमें कितनी लंबाई रखनी है तो यहाँ से हम लंबाई का नाप लेंगे तो इसकी लंबाई है वो 4.5 इंच अब देखिए यह हमारा कप्ड़ा है तो वो 80 cm है तो आप चाहें तो इसके आगे और पीछे के दोनव पल्लर भी निकाल सकते हैं अगर आप चाहें तो इसका पीछे का पल्लर भी निकाल के आगे का पल्लर निकाल सकते हैं तो देखिए कपड़े को पहले हमें लंबाई में रखना है तो यह कपड़ा हमारा लंबाई में है और एक किनारी है, वो इदर की साइड है अब दीखिए जैसे हमारी 19 चेस्ट है तो हम यहाँ पे 19 पे निशान लगा लेंगी एक साइड हमारी 19 है, आब दीखिए हमने निशान लगा लिया 19 पे, अब हम यहाँपे लेंगे 2 या 3 इंच बोलेंगे हम सिलाई के लिए अलग से तो हम यहाँ पर ले रहे हैं धाई इंच दो इंच और आदर अब यहाँ पर हम यह कटिंग कर देंग अब यह हमारा आगे और पीछे के दोनो पल्लर हो गए अब हमें एक पल्लर को बराबर करना है क्योंकि जब हमारे पीछे की लंबाई है उससे हमें 1.5 इंच ज्यादा लेनी है कपड़े की लंबाई तो मैं आपको ज्यादा कंप्यूल नहीं करूंगी आपके अच्छे से समझ में आए इसलिए मैं इसको इस तरीके से ही सरकार रही हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो देखे 14.5 इंच हमारी लंबाई है और 1.5 इंच हम इसको लंबाई में ज्यादा लेंगे क्योंकि नीचे की साइड हम तुर्पाई करेंगे 1.5 इंच हम कपड़े को नीचे की साइड चोड़ेंगे और यहां से 1.5 इंच होना चाहिए अब देखे बराबर यह 1.5 इंच हमारा नीचे की साइड है तो यह हमारा पूरा हो गया 16 इंच 16 इंच है पीछे का और आगी का हम लेंगे वो 1.5 इंच लंबाई में ज्यादा लेंगे पीछे बाले से तो यहां पर आप देख रहे हैं यह लंबाई ज्यादा है तो 2 इंच ज्यादा ले लेंगे आगी का अब हम इसको डबल कर लेंगे इस तरीके से डबल करना है यहां पर हमारा छोटा बढ़ाए इसको बराबर कर लेंगे अब इसके बाद हम लेंगे यहां पर solder तो solder जैसे हमारे 11 इंच है तो हम यहां पर 6 इंच रख लेंगे यह हमारा 6 इंच, solder होई है अब आरूमल लेंगे, बोलेंगे हम 6 इंच अब यहां पर हम देखिए, इंची टेप को इस तरीके स्टकेंगे, आदा इंच और इसमें हम यहां पर यह गोलाई का निशान लगा देंगे अब करेंगे हम आरूमल की cutting अब हम यह गले की cutting करने है अब देखिए, यहां से हम अपनी गले का नाप लेंगे यह 6 इंच और लंबाई गले की, आगे बाली की और पीच्छे की अलग है तो हम इसको, पीछे बाली को निकाट लेंगे क्योंकि पीछे की लंबाई जादा है, इसलिए हमें हटा देंगे अब आगे की हम 6 इंच की लंबाई लेंगे, 2 इंच की चोड़ाई ये हमारी लंबाई हो गई, और ये हमारी चोड़ाई अब हम लगाएंगे तीरे का निशान तो यहां से हमें इंची टेप को इस तरीके से रखना है और साड़े तेरा इंच पर निशान लगा लेंगे अब एक इंच आम उपर लेंगे गले बाली साईड है हमारा गला है वहाँ पर एक इंच उपर लेने के बाद इसको हम निस्तरीकी से जोड़ देंगे यह हमारा तीरे का निशान हो गया नीचे का तीरा हो गया और गले की कटिंग करेंगे एक एक चीज में आपको अलग लग बता रही हूँ जिससे आपके अच्छे समझ में आ जाए यह हमारा गला हो गया है अब आदा इंच हम यहाँ पे आरोमल के कटिंग कर देंगे इस तरीके से आगे माले ही आरोमल हमें काटनी है अगर हम इसको अच्छे से काट लेंगे तो हमें बाजू में आगे की साइट जो कतिंग लगाते हैं कतिंग कर देंगे और हमारे बुल को भी जोल नहीं आएगी आगे की साइट अब देखिए हमने चौकुटा गला बनाए अगर आप चाहें तो यहां पर गोल भी बना सकते हैं अब इसके बाद हम लगाएंगे यहां पर टक्स का निसान तो देखिए यहां पर हम दस इंच पर निशान लगा लेंगे अपना फिटिंग का और जो हमारा कपड़ा है वो हमारा सिलाई का है वो अलग रहीगा अब इसके 9.5 इंच के हम इस तरीके से इंचिटेप को डबल करेंगे और इसका आदा कर लेंगे 9.5 इंच का तो यहां पर हमारा पॉने 5 इंच है अगर आप चाहें तो साड़े 4 इंच पर भी निशान लगा सकते हैं नीचे की पिलेट का तो हम यहां पर निशान लगा लें पॉने 5 इंच पर अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है तो 4.5 इंच पर निशान लगा लें चार इंच और आदा अब इसी के बराबर हम यहां पर गले की पिलेट का निशान लगा लेंगे अब नीचे से हम दो इंचू पर लेंगे और ये बगली की पिलेट का निशान लगा लेंगे ये हमारा बगली की पिलेट का निशान हो गया अब आरूमल का निशान लगाना हमें इसे देख के इस तरीके से अब ये हमारी देखिए चार पिलेट है बराबर आ गई अब हम यहाँ पर कैची का कट लगा लेंगे और इसको दूसरी साइड इस तरीके से करके निशान लगा लेंगे अब यह कैची के कट हैं तो इससे हमें प्लेट डालने में आसानी रहेगी और प्लेट हमें सेट में डालनी है जो मैं आपको बताती हूँ, प्लेट को यहां से आपको आदा इंच लेना है, और यहां पर कम करते हुए आपको उतारना है, और यह हमारा नीचे का तीरा है, यहां पर हम तीरे की एक इंच कटिंग कर लेंगे, क्योंकि प्लेट डालने के बाद तीरा बड़ा हो जाता है, तो हमें यहां पर 1 इंच cutting करनी है, अब यह देखी हमारा नीचे का तीरा हो गये, यह हमारे आगे के पललार हो गए, अब पीछे का गला निकालेंगे, अब हम अपने पीछे की गले के लंबाई का नाप लेंगे, यहां से इंची टेप को इस तरीके से रखना है तो इसके जो लमबाई वो 9-च है, पहरे हमें लमबाई का निशान लगाना है, 9-च पर उसके बाद गली की चोड़ाई लेंगे, 0.5-च और यहां पर हम ए निशान बना देंगे, पहरे चौकूटा निशान उसके बाद यहां से गोलाई का सेथ, अगर आप चौकूटा गला बनाना चाहते है तो इसको हम चौकुटा ही काटेंगे इस तरीके से अब देखिए हमारे गले की कटिंग होगा अब हम पीछे प्लेट का निशान लगाएंगे साड़े पांच इंच पर और यहां पर कैची का कट लगा लेंगे यहां पर बराबर कर लें अब करेंगे हम अपनी बाजू की गवाज। आद में पहले लंबाई नापनी है यहां पर हमारी जो लंबाई है वो पांच इंच है अब हम यहां पर लेंगे 1.5 जो हमारा सिलाइंगे और तुरुपाई में जाएंग अब यहां पर लेंगे 5 इंच अब देखिए कुछ लोगों को बाजू काटना नहीं आता है तो कोई कुछ कठिन नहीं है बाजू काटना बस आप अखवार या पुराने कपड़े पर कटिंग करें दो एक बात तो आपके अच्छे समझ में आ जाएगा तो देखिए हमारे बाजू की लंबाई है और यह चो तो हम यहां पर निशान लगाएंगे वो तीन इंच का लगा लेंगे अब यह जरूरी नहीं है कि आप जब निशान लगाएं तो तीन इंच का निशान लगाएं आप दो इंच का भी लगा सकते हैं धाई इंच का भी लगा सकते हैं तो यहां पर हमने तीन इंच का निशान लगा लिया है और इसको हम इस तरीके से तिर्चा निशान लगा लिए अब देखिए क्या है इसमें कटिन देखिए कितना सिंपल है बाजू की कटिंग करना अब यहाँ पर थोड़ा से हम अपनी मौरी की cutting कर दोगें और एक कपड़ा हमारा अंदर की साथ चला जाएगा तुर्पाई के और यहाँ पर हमें पांच इंच की लंबाई मिल जाएगी आदा इंच हमारा ही सिलाई में चला जाएगा अब देखिए हमारे बाजू के cutting एकदम simple और सरल तरीके से बताईए मैंने आपको अब यह हमारा पीछे का है और यह हमारे आगे के परलर है अब मैं आपको अठाई chest का blouse बताऊंगे cutting करके अब देखिए अठाई chest का blouse बहुत कम आता है सिरने के लिए लेकिन मैंने अस्तर लिया है आपको बताने के लिए देखिए कपड़े को पहले हमें double करना है अगर आप चाहें तो लंबाई में भी काट सकते हैं अगर आप पीछे का पलर निकाल के बनाना चाहें तो पीछे का पलर भी निकाल के बना सकते हैं तो दीखिए जैसे अगर आप अठाई chest का प्लाओ बना रहे हैं तो दीखिए यहाँ पर आपको chest लेनी है 14 इंच इस तरीके से 14 इंच आपको chest का कपड़ा लेना है अगर आपका यहाँ पर border है तो आपको पहले पीछे का पलन निकालना है उसके बाद आगी का तो दीखिए अब मैं आपको इस तरीके से बता रहे हूँ पहले आपको simple कपड़ा है तो आपको इस तरीके से निकालना है अठाई chest लेनी है तो आपको यहाँ पर 14 इंच लेना है उसके बाद आप यहाँ पर गुंजास के लिए ले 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 अगर आपका border है तो आपको पहले एक इंच ज्यादा लेना है तो दीखिए आजकल अस्तर बाली बलाव ज्यादा चल रहे है तो एक इंच हम ज्यादा लेंगे तो यहाँ पर हम लंबाई ले लेंगे तेरा इंच 12 इंच की लंबाई है तो हम तेरा इंच लेंगे पीछे का पल्लर और सोल्डर लेंगे हम इसक पांच इंच है इंची टेप को इस तरीके से, रखेंगे, आदा इंच पर इसको इस तरीके से गोल आय कसे एफ अब गले के चोड़ाई लेनी है अन्हे हमें यहां पर श.अगर आप पदले हैं यहां पे गोलाई का सिव, अब देखिए इसको हम पीछे का पल्ला निकाल देंगे, इसके बाद अब जो यह कपड़ा बचेएगा, उसमें से हम आगे का पल्ला निकालेंगे, तो देखिए यहां पे हमारा यह कपड़ा बचा हुआ है, तो देखिए यहां पे भी हम साड़े पांच इंच लेंगे, आगे की पल्लर, आगे की जो आरूमल है वो भी साड़े पांच इंच, आगे की पल्लर में साड़े पांच इंच ही लेना हमें, अब हम यहाँ पर चेस्ट का निसाल लगा लेंगे, साथ इंच पर, यह हमारी चेस्ट हो गई, अब हम जैसे पीछे का यह यह हमने लिया यहाँ पर 1.5 इंच की गुंजास, तो हम यहाँ पर 1.5 इंच की गुंजास ले लेंगे, अगर आपके अच्छे सा समझ में नहीं आ रहा है तो मैं पहले पीछे का पलर काट लो यहाँ पर बरावत कर लेंगे पहले कपड़े को यह हमारा गला हो गया यह हमारी आरूमल है अब दिखिए आगे के पलर को हम इस तरीके से रखेंगे आगे और पीछे की चेश्ट हमें बरावर लेनी है बस हम यहाँ पर लंबाई ज्यादा लेंगे पीछे के पलर से 1.5 इंच आगे के पलर की आरूमल हम इसी के परावर लेंगे पीछे के परावर अब इसको हटा देंगे अब देखिए आगे का जो गला है वो हम 1.5 इंच का लेंगे जैसे हमने पीछे का लिया है लंबाई 6 इंच आगे की गले की लंबाई हमारी 6 इंच की रहेगी और इसमें हम यहाँ पर गोलाई का से आदा इंच हम यहाँ पर आरुमल की जादा कटिंग कर लेंगे आगे वाले की और यह हमá माया गला अब लगाएंगे हम यहां पर तीरे का निस्हाँ तो यहाँ पर देखिए हम 11 इंच पर निस्हान लगा लेंगे तीरे का अब नीचे का जो हमारा सेप है तीरे का तो एक इंच हम उपर लेंगे गले वाली साइड पर जो हमारा गला है और इसको देखिए हम इस तरीके से मिला देगे यह हमारा तीरे का सेप अब देखिए पहले हम यहां पर तीरे की कटिंग कर लेंगे अब इसके बाद देखिए हम लगाएंगे यहाँ पर टप्स का निशान तो जैसे हमारी चेश्ट है इधर प्लेन है जैसे हमारी चेश्ट है 28 तो हम यहाँ पर 7 इंच पर निशान लगा लेंगे यह हमारा 7 इंच है अब 7 इंच का हम आदा कर लेंगे इस तरीके से 3 इंच हो रहा है तो 3.5 इंच पर नीचे की प्लेट का निशान डेल इंच उपर यह प्लेट हो गई अब यहाँ पर लगाना है हम टक्स का निशान 8 इंच पर लगा लेंगे अब इससे हमें एक इंच उपर रखनी है अपनी प्लेट इस तरीके से तिरशी भी लगा सकते हैं इस तरीके से भी लगा सकते हैं आठ इंच पर जैसे हमारा इस टक्स का निशान है तो इसके बराबर भी लगा सकते हैं और इस तरीके से भी हम तिरशी भी लगा सकते हैं आरुमल की हम यहां पर इसको देख के लगा लेंगे, यह दिखिए कितना सिंपल है, कितने भी चैस्ट है आप इसी तरीके से ब्लाउट निकाल सकते हैं, बस में पिलेट हमारी यह नीचे की होती है, वो आपको बराबर देख के निकालनी है, इतना कपड़ा आपका सिलाई में चला जाएगा, और यह पिलेट हमारी बराबर आएगी बीच में, अब दिखिए, जैसे मैंने यहां पर 11 इंच लिया आए, आपको लगेगा कि 11 इंच लिया आए, हमें लंबाई 12 इंच की रखनी है, तो यहां पर आप जब प्लेट डालेंगे, तो यह चोटा हो जाएगा, और इसका तीरा, जो हमारा पीचे का पल्लर है, इसी के बराबर हमारा यह तीरा आएगा, तो जब हम इसको पहले इसमें इस तरीके से प्लेट डालेंगे, और यहां पर जुड जाएगा, और इतना छोटा ही तीरा हमारा इसमें लगेगा, इसमें यह सिलाई में चला नीचे की साड और इसको हम इस तरीके से रख लेंगे अगर आपका अस्तल बाला है तो इसी के बराबर आपको रखना है अगर तुर्पाई बाला है तो जो भी कपड़ा है वो आप अंदर की साड़ इस तरीके से ले सकते हैं कितनी आपको इसकी लंबाई रखनी है चोड़ाई आपको लेनी है इसकी 17 इंच 17 इंच की चोड़ाई लेनी है आपको अगर आप नहीं है तो 18 इंच की चोड़ाई ले सकते हैं तो हम यहाँ पर 17 इंच की चोड़ाई लेंगे कपड़े की अब देखिए यहाँ पर हम बाजू की लंबाई रखेंगे तीन इंच तीन इंच हो गया लंबाई एक इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा और कप्टे की चौड़ाई हमें 17 इंच की लेनी है तो देखिए 17 इंच है और इसको हम डबल कर लेंगे अब यहाँ पर जो खुली बाली साइड है यहाँ पर निशान लगा लेंगे दो इंच पर और इसको हम इस तरीके से ले जाएंगे उपर की साइड अब देखिए यह हमारी बाजू की कटिंग हो गई चोटी बाजू की ऐसे ही कटिंग करनी है तो यह हो गई हमारी चोटी और बड़ी size की cutting ये हमारा बड़ा size है और जैसे कुछ लोग बोल रहे थे 8 chest का blouse तो मैंने उन के लिए भी 8 chest का blouse बता दिया हैं ये हो गई हमारी 8 chest की cutting और कम या ज्यादा chest की आपको When cutting करने हैं, तो आप इसी तरीके से कम या ज्यादा chest की cutting करें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज आप हमें नीचे कमेंट करें अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राब क धन्यवाद